नमस्कार, NewsClick में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आप देख रहे हैं हमारा बहुत ही खास कार्यक्रम इतिहास के पन्ने मेरी नज़र से। शायद ही कोई दिन बीतता होगा जब केंद्रीय सरकार के मंत्री, भाजपा या फिर संघ परिवार के नेता Mahatma Gandhi का नाम नहीं जपते होंगे। लेकिन क्या ये विडंबना नहीं है कि जो राजनीतिक बिरादरी Gandhi के नाम से बहुत से कार्यक्रम का श्री गणेश करते हैं, Nathuram Godse और Narayan apte को साथ ही एक आदर्श राष्ट्रभक्त के तौर पर मानते हैं और उनको ग्लोरीफाई करने की कोशिश लगातार करते रहते हैं। बात हम Gandhi जी की करें या फिर जैसा कि अभी देखने को मिल रहा है भगत सिंह की, हमारे राष्ट्रीय आइकन्स को याद मात्र अप्रोप्रिएट करने के लिए ही किया जाता है। उनके जिंदगी से जुड़े घटनाओं को ऑब्सक्योर किया जाता है। उनके स्ट्रगल्स और प्रिंसिपल्स की बात नहीं होती, बस सिर्फ स्लोगन्स और सिंबल्स बनाकर मंदिर की मूर्तियों की तरह सजा दिए जाते हैं। Gandhi जी की राजनीति की खासियत इसमें थी कि उनके प्रैक्टिसेस और सोच के रूट्स रोजमर्रा के जिंदगी में मिल जाते थे। Gandhi जी के कुछ एक्टिविटीज और इंटरवेंशंस आज़ादी के बाद के लगभग हर सरकार के लिए प्रॉब्लमैटिक थे। यह सरकार भी कुछ अलग नहीं है। ऐसे ये तो स्वाभाविक है क्योंकि संघ परिवार की विचारधारा और Gandhi जी के पॉलिटिकल व्यूज और राष्ट्र और राष्ट्रवाद की परिकल्पना बिल्कुल परे थे। Gandhi जी के राजनीतिक डेवलपमेंट में 1922 या फिर 1922 बहुत ही महत्वपूर्ण वर्ष था। ये वह वर्ष है जब दो साल असहयोग आंदोलन चलाने के बाद 4 फरवरी 1922 को चौरी चौरा कांड के बाद उन्होंने आंदोलन को यूनिलैटरली वापस लिया था। इससे भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन को झटका तो लगा ही था, साथ ही Gandhi जी के फैसले पर कई प्रश्न चिन्ह भी लगाए गए थे। पिछले साल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने बहुत धूमधाम के साथ इस इंसिडेंट की सेंटेनरी सेलिब्रेशंस को लॉन्च किया था।
गांधीयन टेनेट्स के विपरीत चौरी चौरा वायलेंस में जिनका रोल था और जिनको सजा मिली थी, उनको याद किया था मोदी ने। फ्रीडम फाइटर्स के तौर पर उनको ना रिकॉग्नाइज और ऑनर करने की बात उन्होंने उठाई थी। उन्होंने कहा था BJP सरकार के इस साल, मतलब लास्ट ईयर के बाद से हर गांव में साल भर होने वाले कार्यक्रमों में इस वीरता वाली बलिदान को याद रखेंगे लोग। उनके भाषण पर हमने इस कार्यक्रम में टिप्पणी भी की थी, आप चाहें तो आर्काइव्स में देख सकते हैं। उस इंसिडेंट की बात आज हम नहीं करेंगे क्योंकि फरवरी 1922 के फैसले से जुड़े हुए जो कंट्रोवर्सी थी वो शांत होने से पहले ही गांधी जी ने एक दूसरा अहम कदम लिया था। आज फोकस उसी मुद्दे पर होगा। उस दौर को सबसे पहले समझना होगा। 1922 तक गांधी जी राष्ट्रीय आंदोलन के शीर्ष के नेता के तौर पर उभर चुके थे। हिंदू मुसलमान यूनिटी की जरूरत को एस्टैब्लिश कर चुके थे। 1990 के मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म्स का लिमिटेड कैरेक्टर होने के कारण गांधी ने सफलतापूर्वक असहयोग आंदोलन को एक मास मूवमेंट में तब्दील कर दिया था। आजादी का आंदोलन डेमोक्रेटिक हो चुका था, सिर्फ एलीट की हिस्सेदारी या पार्टिसिपेशन नहीं थी। अब उस पृष्ठभूमि में गांधी को टेंथ ऑफ मार्च 1922 में राष्ट्रद्रोह या फिर सेडिशन के आरोप में गिरफ्तार किया गया था। उन्हें जब साबरमती आश्रम से जेल ले जाया गया तो वे भागवत गीता, रामायण और सरमन ऑन the mount और कुरान, इनकी प्रतियां अपने साथ ले गए। 18 मार्च 1922 को अहमदाबाद में डिस्ट्रिक्ट एंड सेशंस जज के अदालत में गांधी की परफॉर्मेंस के बारे में सरकार, संघ परिवार और भारतीय जनता पार्टी की तरफ से कोई बात नहीं होती। इतिहास का सिलेक्टिव रिकॉलिंग का ये एक और उदाहरण है। गांधी जी पर देशद्रोह का आरोप 3 आर्टिकल्स के लिए था जो उन्होंने अपने मैगजीन यंग इंडिया में लिखा था। ये लेख यंग इंडिया में 1921 में 29 सितंबर और 15 दिसंबर को छपे थे और 1922 में 23 फरवरी को प्रकाशित हुआ था। हेडलाइंस थे टैंपरिंग विथ लॉयल्टी, दूसरा The puzzle and its solution और आखिर जो लास्ट आर्टिकल था, शेकिंग the mains, बाल हिलाना। इन तीन आपत्तिजनक लेखों को अदालत में पढ़ा गया। पहले आर्टिकल में Gandhi जी ने लिखा था, I have no hesitation in saying that it is sinful for anyone, either soldiers or civilians, to serve this government which has proved treacherous to the Muslims of India and which has been guilty of the inhumanities of the Punjab. I shall not hesitate when the time is ripe to ask Indian sepoys individually to leave his service and become a weaver. एक दूसरे आर्टिकल में उन्होंने लिखा, We are challenging the might of this government because we consider its activity to be wholly evil. We want to overthrow this government. British barrister Sir Thomas Strangman ने अपनी किताब इंडियन कोर्ट्स एंड कैरेक्टर उसमें लिखा था, This was an open and avowed challenge to the government and an attempt to inflame the masses of the Indian people, including the Sipahis, to throw off their allegiance and destroy the government. It was impossible for any government to ignore this sort of sedition. Proceeding from a man of such power and influence as Gandhi had by that time acquired. Gandhi ji के स्पीचेस, लेख, विचार, ऑडियो क्लिप्स और फोटोग्राफ्स की सबसे कॉम्प्रिहेंसिव Website mkgandhi.org में लिखा है, The judge said that the law required that the charges should not be read out but explained. In this case, it would not be necessary for him to say much by way of explanation. The charge in each case was that of bringing or attempting to excite into hatred or contempt or exciting or attempting to excite disaffection towards His Majesty's government established by law in British India. अपने डिपोजिशन में Gandhi जी ने सबको चकित कर दिया। उन्होंने खुद को एक राजनीतिक नेता के रूप में नहीं बल्कि एक बुनकर या फिर किसान के तौर पर बताया। उन्होंने प्रोसिक्यूशन को स्तब्ध कर दिया, कहा कि जब समय आएगा वे अपना अपराध स्वीकार करेंगे, गिल्टी प्लीड करेंगे। Gandhi जी चुपचाप सुनते रहे। प्रोसिक्यूशन के पास कोई विकल्प नहीं था सिवाय क्राइम की गहराई को एस्टैब्लिश करना। एक्यूजेशंस तो सब सही हैं, Gandhi जी ने कहा, परंतु एक चीज फैक्चुअली इनकरेक्ट है। मैं तो बहुत पहले से ही देशद्रोही हो चुका हूं।
Gandhi जी ने अपने डिफेंस स्टैंड को एक राजनीतिक भाषण का स्टेज में तब्दील कर दिया। अपने बचाव में वे ना बात करते हुए उन्होंने अपनी राजनीतिक सफर का बयां किया। कैसे वे क्वींस प्रोक्लेमेशन ऑफ 1858 में आस्था रखने वाले एक इंसान से वे इस मोड़ पर पहुंचे, कैसे पहले विश्व युद्ध खत्म होने के बावजूद रॉलेट एक्ट के कंटिन्यूशन से उनका डिसइल्यूशनमेंट शुरू हुआ, कैसे जालियांवाला बाग का मैसेकर और उस पर इंक्वायरी कमीशन की रिपोर्ट ने उन्हें ब्रिटिश सरकार से कंप्लीटली एलियनेट कर दिया, और किस तरह से खिलाफत के वादों से सरकार जब मुकरी तो उसके बाद तो सब कुछ खत्म हो गया उनका विश्वास अंग्रेज सरकार पर। अपने डिफेंस स्टेटमेंट के अंत में Gandhi जी ने कहा, I believe that I have rendered a service to India and England by showing in non-cooperation the way out of the unnatural state in which both are living. In my opinion, non-cooperation with evil is as much a duty as is cooperation with good. Gandhi ने जज के पास मात्र दो ऑप्शन छोड़े, उन्हें कड़ी सजा दी जाए या फिर जज खुद इस्तीफा दे दें। न्यायाधीश ने Gandhi को दोषी घोषित किया, छह साल की सजा सुनाई, लेकिन जज ने अपने परेशानी को नहीं छिपाई। उनका बस चलता तो शायद Gandhi जी को रिहा कर देते, परंतु दरवाजा तो Gandhi जी ने ही बंद किया था। जज ने अल्टीमेटली कहा कोर्ट में, If the course of events in India should make it possible for the government to reduce the period and release you, nobody would be better pleased than I. February 1924 में Gandhi जी को बिना शर्त रिहा कर दिया गया। इससे एक महीने पहले उनका अपेंडिसाइटिस का ऑपरेशन किया गया था। इस घटना ने स्वतंत्रता संग्राम की दिशा बदल दी। भारत में 100 साल बाद भी देशद्रोह एक अपराध है। NewsClick सहित कई मीडिया ऑर्गेनाइजेशंस ने यह स्थापित किया है विथ डॉक्यूमेंट्स कि 2014 से सिडिशन कानून का घोर दुरुपयोग किया गया है। जिन लोगों पर आरोप लगाया गया है उन पर राष्ट्र विरोधी होने का चार्ज लगाया गया है, क्योंकि उन्होंने सरकार और उसके फैसलों की आलोचना की है।
इनमें कई पत्रकार भी शामिल हैं। आम नागरिक से पॉलिटिकल एक्टिविस्ट किसी को नहीं बख्शा गया है। बिना बेल के एक्यूज्ड जेल्स में हैं। कन्विक्शन रेट्स बहुत कम हैं। Gandhi जी के अनेक रूप थे। लेखक, वकील, सफाई कर्मचारी, राजनेता, विचारक, डॉक्टर और बहुत कुछ। ब्रिटिश सरकार की नजरों में तो वे देशद्रोही भी थे। उनको तो किसी ने पॉजिटिवली एक बहरूपिया बताया था। इस सरकार, संघ परिवार और भाजपा के नेताओं का मंत्र है Gandhi Gandhi, लेकिन कोई भी नागरिक अगर Gandhi जी के पदचिन्ह पर आगे चले तो यह सरकार वैसी ही बर्ताव उनके साथ करती है जैसे कि ब्रिटिश हुकूमत ने Gandhi जी के साथ की थी। क्या ये डबल स्टैंडर्ड्स का इंस्टेंस नहीं है? नमस्कार।